अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएँगे आलूओं से तैयार होने वाला झटपट स्नैक्स। आज शाम की अफ्तारी में आप लोग भी इसे बनाएँ और बताएँ कि आपका स्नैक्स कैसा बना था। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए मैंने सात आठ आलूओं को बॉयल कर लिया था और इसे अच्छी तरह से मैश कर लिया। आलू जब मैश हो जाएँगे तब इसमें वन टीस्पून कुटी लाल मिर्च, वन टीस्पून चाट मसाले का पाउडर, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर, हाफ़ टी स्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, हाफ़ टी स्पून ऑरेगानो नहीं है तो आप उसे स्किप कर सकते हैं। बारीक कटा हरा धनिया, बारीक कटी हुई हरी मिर्च और चीज़ डालकर उसे अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालेंगे। इसी पॉइंट पर अगर आपके पास चिकन है बोनलेस बोनलेस चिकन को आप नमक डालकर सिंपली बॉइल्ड कर लें और उसे भी मैश करके इसमें मिक्स कर दें। उसे मिक्स करने से ना टेस्ट और ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है, बहुत ही टेस्टी स्नैक्स बनकर तैयार होते हैं। तो चलिए अब हम एक स्लरी तैयार कर लेते हैं। मिक्सचर तो हमारा रेडी हो चुका है। स्लरी तैयार करने के लिए वन कप मैदा, हाफ़ कप कॉर्नफ्लोर लेंगे और उसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर उसे अच्छी तरह से चलाते हुए कि लम्स ना पड़े, एक स्लरी बनाकर रख लेंगे। स्लरी हमारी ना ज़्यादा रनी होनी चाहिए, ना ही ज़्यादा थिक होनी चाहिए। जब स्लरी हमारी रेडी हो जाएगी तब हम ब्रेड के स्लाइस ले लेंगे और ब्रेड के स्लाइस मेरे फ्रेश थे इसलिए मैंने किनारे नहीं कट किए हैं। अगर आपके ब्रेड के स्लाइस फ्रेश नहीं हैं तब आप उनके किनारों को ज़रूर कट करें और कोशिश करें कि फ़्रेश ब्रेड ही लें, जिससे कि फ्राई करते वक्त उसमें ऑयल ना ज़्यादा अंदर जाए, क्योंकि ऑयल जब ब्रेड जब फ्रेश नहीं होते हैं तो वो ऑयल को सोख लेते हैं, जिससे कि स्नैक्स हमारे बहुत ऑयली हो जाते हैं, वो क्रंची या क्रिस्पी नहीं होते हैं। तो अगर इन छोटी छोटी बातों का आप ध्यान रखेंगे तो आपके स्नैक्स बहुत ही परफेक्ट बनकर डन होंगे। तो चलिए अब हम ब्रेड पर टोमेटो सॉस लगा लेते हैं। अगर आप चाहें तो इस पर पिज़्ज़ा सॉस भी लगा सकते हैं, आपके पास जो हो आप उसे लगा लें और इस मिक्सचर को हम उस पर अच्छे से फैला देंगे। एक एक कर कर सभी ब्रेड पर मैंने टोमेटो सॉस लगाया है, आप चाहें तो पिज़्ज़ा सॉस लगा लें और ये इस, इस मिक्सचर को अच्छे से लगाएँगे। जब सारे ब्रेड मेरे रेडी हो जाएँगे तब उन्हें एक साइड रख देंगे और उन्हें चाकू की हेल्प से चार टुकड़ों में इस तरह से कट कर लेंगे और उसके बाद ऑयल रख देंगे गर्म होने के लिए। ऑयल जब हमारा मीडियम हॉट हो जाएगा तभी इन्हें हम स्लरी में डिप करेंगे, उससे पहले नहीं, वरना ये टूटने लगेंगे। और एक बात का और ध्यान रखें, अगर आप ऑयल गर्म नहीं करेंगे प्रॉपरली, मीडियम हॉट अगर आपका ऑयल नहीं होगा तो आपके पकौड़े हों या स्नैक्स हो, वो ऑयल को उस टाइम पर भी बहुत ज़्यादा सोख लेते हैं, जिससे भी एकदम ऑयली हो जाते हैं और खाने में बिल्कुल अच्छे नहीं लगते हैं। और अब हम इन्हें एक एक करके स्लरी में डिप कर रहे हैं स्लाइस को और ब्रेड को ब्रेड क्रम्ब से कोट करके ऑयल में डाल रहे हैं। ऑयल में जब सभी स्लाइस चले जाएंगे, मैंने तीन या चार डाले एक बार में, और तब इनकी फ्लेम को मीडियम कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पर इन्हें हम अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे इनकी साइड को बदलते हुए। जब इनकी एक साइड ब्राउन और क्रिस्पी हो जाएगी तब दूसरा साइड बदल देंगे। देखिए देखने में ही कितने टेस्टी और यमी लग रहे हैं ये स्नैक्स। आप लोग इसे बनाएं और अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। तो इस तरह आप इन्हें टोमेटो सॉस या हरी चटनी जो बनती है उसके साथ या इमली की खट्टी मीठी चटनी के साथ खा सकते हैं। Thanks for watching my video. अल्लाह हाफिज़।